Hello dear students, welcome back to our channel. बच्चों आज हम स्टार्ट करने वाले हैं हमारा 2.8 जो कि बड़ी ही इंटरेस्टिंग पोयम है हमारे HSC board की। ठीक है, हमने कई बार नेचर को देखा है, नेचर के बारे में सुना है और हम काफ़ी ज़्यादा अफेक्शनेट भी रहते हैं, अटैच भी है नेचर से, क्योंकि हमको ज़्यादा अच्छा लगता है, राइट। कहाँ ये पोल्यूशन वाली लाइफ में जिए, इसलिए कहीं रेस्ट करने के लिए हम चले जाते हैं नेचर में, जहाँ जाकर हम एंजॉय करते हैं, जहाँ जाकर हमको बहुत अच्छा लगता है, फ़ोटोज़ क्लिक करते हैं हम वहाँ जाकर अपनी भी नेचर की, तो एक पीसफुल और एक काम एनवायरनमेंट होता है, राइट। अब आप सोचेंगे मैम आज ये क्या बात कर रहे हैं, अचानक से मैम को नेचर की कहाँ से याद आ गई। तो नेचर की याद मुझे इसलिए आई है क्योंकि हमारी कंट्री में एक ऐसा स्टेट है जहाँ के ऐसे लोग हैं जो नेचर से इतना ज़्यादा जुड़े हैं, इतना ज़्यादा जुड़े हैं कि वो बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं अपने नेचर को, मदर नेचर को, क्योंकि उनका मानना है ये जो मदर नेचर है हमारी, इसमें हमारे भगवान बसते हैं, इसके अंदर हर एक दुनिया में जो नेचर की चीज़ें हैं उसके अंदर जान होती है, उनमें हमारे भगवान बसते हैं। तो कहीं ना कहीं इसीलिए मदर नेचर के लिए इनके दिलों में बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट है। तो बच्चों आज की जो ये पोयम है हमारी, ये भी मदर नेचर से ही रिलेटेड है, एक स्टेट के बारे में है, वहाँ के लोगों के बारे में, उनकी कुछ मान्यताएं हैं, कुछ बिलीफ है, फेथ है, जिसके ऊपर ये हमारी पोयम है। आओ देखते हैं हमारी poem small towns and rivers 2.8, जो कि हमारी लास्ट पोयम है पोएट्री सेक्शंस में। आइस ब्रेकर Brainstorming तो आप जानते ही हैं, हम नेक्स्ट लेक्चर में करने वाले हैं बच्चों। स्टार्ट करूंगी मैं हमारी पोएट के साथ में। तो हमारी जो पोएट है उनका नाम है ममंग दाई, जो कि बॉर्न हुए हैं 1957 में। तो ममंग दाई जो है वो इस Small Towns and Rivers जो है उनकी क्या है, पोएट है। ये एक पोएट है, इसके साथ साथ ये एक नॉवेलिस्ट है, जर्नलिस्ट है और फॉर्मल सिविल सर्वेंट भी रह चुकी है ईटानगर से। सिविल सर्वेंट का मतलब होता है जिन्होंने एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज में काम किया हो, जैसे IAS, IPS, ये सारी सिविल सर्विसेज हो गई ना, तो ऐसी किसी सिविल सर्विस में भी इन्होंने काम किया है, जो कि अरुणाचल प्रदेश से है। जी जो हम स्टेट की बात कर रहे हैं, हमारे इंडिया का एक स्टेट है जो कि अरुणाचल प्रदेश है। अब ये जो है she writes in English as well as Adi language. तो English और ये आदि लैंग्वेज जो है उसमें लिखा करते हैं, अपना जो भी राइटिंग वर्क है वो इन दो लैंग्वेजेस में लिखते हैं। ये इसी के साथ साथ एक active radio speaker plus television journalist भी है, जो कि बहुत सारे न्यूज़ प्रोग्राम्स को कवर करते हैं, इंटरव्यूज़ लेते हैं ऑल इंडिया रेडियो के ऊपर, दूरदर्शन के ऊपर, कहाँ पर, ईटानगर में। She was a program officer with World Wide Fund. इसी के साथ साथ वो प्रोग्राम ऑफिसर रहे हैं, किसके प्रोग्राम ऑफिसर रहे हैं, वर्ल्ड वाइड फंड के। किसके लिए रहे हैं, nature and worked with biodiversity hotspot conservation programme. So basically nature से रिलेटेड भी जो प्रोग्राम्स आते हैं, ये ऐसे पोएट है जो उनसे भी ऐसी काफ़ी सारी संस्थाओं से भी जुड़ चुके हैं। She has received Padmashri award in 2011। तो पद्मश्री अवार्ड से इनको सम्मानित किया गया था 2011 में। इसी के साथ साथ इनको साहित्य अकादमी अवार्ड भी मिला था 2017 में।
Mamang Dai is a strong voice from north east. India का जो नॉर्थ ईस्ट हिस्सा है बच्चों, जहाँ पर हमारा अरुणाचल प्रदेश आता है, सिक्किम आता है, मणिपुर आता है, त्रिपुरा, मेघालय, ये जो सारे हमारे नॉर्थ ईस्ट में आने वाले स्टेट है, तो वहाँ पर जो हमारी ये पोएट है हमारी ममंग दाई, वो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग ओपिनियटेड वॉइस वाली लेडी है, क्योंकि ये एक राइटर है and a poet par excellence whose work has the fragrance of her land and her people. इनको पार एट एक्सीलेंस इसलिए बोला गया है, इसीलिए एक्सीलेंट इनको बोला जा रहा है बच्चों, क्योंकि ये जो लिखती है ये बताती है मैं अपने नेचर से कितना ज़्यादा जुड़ी हूँ, अपने लैंड के बारे में यानी अपने स्टेट के बारे में और अपने रहने वाले लोगों के बारे में जो है वो उनके ऊपर ये क्या करते हैं, बहुत सारी पोएम्स लिखते हैं। जैसे हम जानते हैं ये नॉवेलिस्ट भी है, ये जर्नलिस्ट भी है, ना कि सिर्फ ऑल इंडिया रेडियो पे टेलीविज़न जर्नलिस्ट भी है। तो ये सारी चीज़ें वो इसलिए करती है क्योंकि वो रिप्रेजेंट कर रहे हैं अपने स्टेट के लोगों को भी और अपने स्टेट को भी। अब इसके साथ हम पढ़ेंगे इस पोयम के बारे में बच्चों, क्या एग्जैक्टली ये पोयम है। The poem Small Towns and Rivers is taken from a collection of the poem. अब इनकी पोयम की एक कलेक्शंस थी, उसके अंदर से इस पोयम को लिया गया है जो कि है Small Towns and Rivers. आज की हमारी पोयम जो ली गई है the river poem के अंदर से, जो पब्लिश की गई थी 2004 में। The poem describes a landscape and nature where river is a dominant phenomena. Okay, मैं आपको समझाती हूँ, पहले हम पढ़ लेते हैं इसका मतलब क्या है। Though the concepts like river has a soul, river knows immortality of water. Immortality का मतलब होता है कभी नहीं मरने वाला, आजीवन जीवित रहने वाला, जैसे हम कहते हैं ना अमर हो गया है। तो यहाँ पर माना जाता है कि रिवर में जो है वो क्या बसती है, सोल बसती है, आत्माएं बसती है। River knows immortality of water, तो रिवर जो है वो इमॉर्टल है, कभी मरने वाला नहीं है, अमर है। Poet makes us aware of the lively nature around her home town. जो इनका होम टाउन है फांसी घाट करके, उसके बारे में उन्होंने बात की है और उसी के नेचुरल एलिमेंट्स के ऊपर भी उन्होंने बात की है। She finds that even life and death are transient. तो लाइफ और डेथ जो है वो डेफिनेटली वो एक फैक्ट है जो होने ही वाला है। The poem is based on the belief of the tribal people from the Northeast that the souls of their beloved ones always continue to dwell in the natural elements around. So she remembers death when she sees the towns. The towns, she implies, have prospered when nature has been destroyed. The poet has expressed anxiety at the developments in the small town. इसी के साथ साथ में ओके बच्चों, ये जो पूरी हमारी पोयम का एक समरी दिया हुआ है, ये हमको क्या बोलता है, नॉर्थ ईस्ट के जो लोग हैं, वहाँ के जो ट्राइबल्स हैं, उनका मानना होता है कि ये ऐसी चीज़ें हैं जैसे कि रिवर हो गया, रिवर में आत्माएं होती है और रिवर में क्या है, इमॉर्टल होता है, कभी मरने वाला नहीं है। तो इनका मानना है जब भी हमारे घर में हमारे किसी अपने की डेथ हो जाती है तो डेथ होने के बाद उनकी जो सोल होती है, क्योंकि हमको पता है ना शरीर जो है वो टेम्पररी है लेकिन आत्मा तो परमानेंट है, क्योंकि वो मिलती है जाके परमात्मा से, ये हमारे कल्चर के हिसाब से हमारी सोच है। तो नॉर्थ ईस्ट के लोगों का क्या सोचना है कि हमारे किसी अपने की जब डेथ हो जाती है तो उसकी सोल जो होती है वो मदर नेचर में कहीं ना कहीं क्या होती है, घूम रही होती है। या तो वो रिवर में होगी वाटर के थ्रू, या तो वो ट्रीज़ के अंदर होगी। तो कहीं ना कहीं ये सारी चीज़ें क्या है, हमारी अपनों की जो आत्मा है वो इनके अंदर बसती है। तो जैसे ही वो देखते हैं कि डेवलपमेंट हो रहा है, हम यहाँ पर टाउन्स बना रहे हैं, सिटीज़ बना रहे हैं, डेवलप कर रहे हैं, तो उसकी वजह से क्या होता है, जब डेवलपमेंट होता है तो कहीं ना कहीं कोई रिवर प्रोजेक्ट को भी वहाँ पर भी बंद कर दिया जाता है, वहाँ पर भी कोई डेवलपमेंट आ जाता है, उसी के साथ साथ ट्रीज़ को कट किया जाता है, डिफॉरेस्टेशन होता है। तो इसकी वजह से क्या समझ में आता है कि कहीं ना कहीं इसकी वजह से मदर अर्थ को जो है हम क्या कर रहे हैं, धीरे धीरे ख़त्म कर रहे हैं, उनको ख़त्म कर रहे हैं। तो अपनों की डेथ हमको उसमें दिखाई देती है। जैसे किसी ट्री को अगर कट कर दिया तो हमारा ऐसा मानना है कि मेरे किसी रिलेटिव की डेथ हुई, उसकी सोल उस ट्री के अंदर है। अगर ट्री को कट कर दिया तो तुमने क्या किया, जितना दुख मुझे अपने किसी रिलेटिव के डेथ होने के ऊपर होगा उतना ही दुख मुझे उस ट्री के कट होने पर भी होगा, क्योंकि जो मेरे रिलेटिव है उनकी सोल उस ट्री के अंदर थी और आपने उसी को कट कर दिया या उसी रिवर को पल्यूट कर दिया आपने जिसके अंदर मेरे रिलेटिव की सोल थी। तो ये उन लोगों का मानना होता है बच्चों, जिसकी वजह से क्या है, ये जो पोयम है पूरी इस थियोरी के ऊपर बेस्ड है। मैंने आपको ये चीज़ इसलिए समझाई है क्योंकि ये किसी एक स्पेसिफिक स्टेट को रेफ़र कर रही है, वहाँ के लोगों के बारे में रेफ़र कर रही है। अगर आपको बैकग्राउंड ऑफ the story नहीं समझ में आएगी तो जो भी इसके अंदर दिया है हमारी आगे पोयम में वो आपको बिल्कुल समझ में नहीं आने वाला है। इसीलिए जो मैंने समरी दी है वो डिटेल में आपको समझाने के लिए दी है। आओ बच्चों हम लोग स्टार्ट करते हैं, लेकिन उसके पहले एक और चीज़ है, एक कॉन्सेप्ट होता है जिसको हम बोलते हैं इंसर्जेंसी। इंसर्जेंसी का मतलब होता है जब आप अपने गवर्नमेंट के अगेंस्ट जाते हो तो उस कॉन्सेप्ट को हम बोलते हैं इंसर्जेंसी। तो होता है ना, जैसे आप कोई डेवलपमेंट प्रोजेक्ट ला रहे हो जिससे हमारे घर उजड़ जाएंगे, हमारे मदर नेचर अफेक्ट हो जाएंगे, तो हम उस चीज़ को रोकते हैं, मना करते हैं, राइट। तो जब हम मना कर रहे हैं तो हम गवर्नमेंट के अगेंस्ट जा रहे हैं, तो उस गवर्नमेंट के अगेंस्ट जाने के लिए क्या बोलते हैं, उस प्रोसेस को इंसर्जेंसी बोला जाता है।
अब स्टार्ट करते हैं हम हमारी पोयम बच्चों, small towns and rivers. Small towns always remind me of death. जो छोटे शहर होते हैं, ये टाउन्स होते हैं, मुझे किसकी याद दिलाते हैं? डेथ की याद दिलाते हैं। जैसे मैंने आपको बताया था, अगर किसी कहीं पर डेवलपमेंट हो रहा है, ट्रीज कट हो रहे हैं, रिवर्स पॉल्यूट हो रहे हैं, तो मुझे क्या फील होता है? उतना ही दुख होता है जितना किसी अपने के डेथ होने के ऊपर होता है, क्योंकि उनकी सोल वहाँ पर बसी हुई थी। तो पोएट कहती है हमको, जो कि आंध्र प्रदेश को ही बिलोंग करती है, उनके स्मॉल टाउन को जब वो देखती है तो उनको किसी की डेथ की याद आती है। My home town lies calmly amidst the trees. तो मेरा जो होम टाउन है, जो मेरा होम टाउन है, जो मेरा नेटिव प्लेस है, जहाँ को मैं बिलोंग करती हूँ, वो कहाँ पर है? अमिस्ट का मतलब होता है in the middle of the trees, in the middle of the trees. यानी ये देख रहे हो आप, ये उनका होम टाउन में जहाँ उनका घर है, तो यहाँ आसपास क्या है बच्चों? झाड़ है। उन झाड़ के बीच में क्या है? ट्रीज के बीच में हमारा घर है। It is always the same in summer और विंटर। तो ये जो हमारा होम टाउन है, चाहे आप समर की बात करो या आप विंटर की बात करो, हमारा घर वैसे का वैसा ही रहेगा, हमारा होम टाउन भी वैसा ही रहने वाला है। With the dust flying और the wind howling down the gorge. तो बेसिकली यहाँ पर बोला जा रहा है डस्ट फ्लाइंग, यानी कि होम टाउन में अगर स्मॉल टाउन को देखकर दुख क्यों होता है? क्योंकि वहाँ डेवलपमेंट चल रहा है। जब डेवलपमेंट चल रहा है, कंस्ट्रक्शन चल रहा है, तो डस्ट होगा, राइट बच्चों, डस्ट होगा। डस्ट जो है वो किस तरफ आएगा? विंड हाउलिंग, यानी कि हवाएं जो चलेगी, हवा चलने के साथ साथ में वो गॉर्ज, गॉर्ज का मतलब होता है बच्चों वैली। वैली क्या होती है बच्चों? जो घाट के बीच में, बड़े बड़े पहाड़ों के बीच में जो छोटी सी नदी होकर गुजरती है वो होती है वैली। तो जैसे ही ये जो डस्ट है कंस्ट्रक्शंस की वजह से, डेवलपमेंट की वजह से, ये जो डस्ट हवा की वजह से जा रही है, तो वो कहाँ जाकर मिलती है? इन वैलीज़ में जाकर मिलती है, जो जाकर उन वैलीज़ के थ्रू रिवर्स को क्या करती है? पल्यूट करती है। Just the other day someone died, in the dreadful, dreadful silence we wept. तो यहाँ पर बोला जा रहा है अगले ही दिन किसी की डेथ हो गई। क्यों डेथ हो गई? यानी डेवलपमेंट शुरू हो गया, तो हम मानते हैं कि हमारे किसी अपने की डेथ हो गई, उसके सोल को भी मार दिया गया। In the dreadful silence we wept. तो हम लोग कुछ नहीं कर सकते थे, चुप रहकर हम लोग सिर्फ क्या कर रहे थे? रो रहे थे। ड्रेडफुल साइलेंस यानी कि सब जगह शांति थी, कोई कुछ बोल नहीं रहा था। क्यों? क्योंकि डेवलपमेंट का काम चल रहा था, गवर्नमेंट जो है वो सुनने तैयार नहीं है, तो हम लोग सिर्फ बैठकर रो रहे थे किसी अपने की डेथ देखकर। Looking at the sad wreath of tuberoses. Wreath का मतलब ये जो है बच्चों, ये एक फ्लावर होता है, ठीक है, एक फ्लावर का टाइप है ट्यूबरोसिस। अगर आप सर्च करोगे तो आपको समझ में आएगा किस तरीके का वो एक फ्लावर होता है। रजनीगंधा अगर आपने सुना होगा तो ये जो फ्लावर है ये है रजनीगंधा, जिसको ट्यूबरोसिस बोला जाता है। रेत का मतलब क्या होता है बच्चों? अगर आपने देखा होगा, जैसे क्रिश्चियंस में अगर आपने देखा होगा, डेड बॉडी के ऊपर जो है इस तरीके का जो फूल है वो क्या किया जाता है, पहनाया जाता है इस, तो ऐसे क्या होता है वो पूरे के पूरा फ्लावर्स, इसके ऊपर ये जो आप सारा साइड देख रहे हो उसके ऊपर फ्लावर्स होते हैं। तो ये जो सर्कल या टायर के शेप में वो बना हुआ होता है जो डेड बॉडी के ऊपर रखा जाता है, उसको बोला जाता है wreath. Looking at the sad wreath of tuberoses, यानी कि ये देखकर life and death, life and death, only the rituals are permanent, यानी कि जिंदगी और मौत, जिंदगी और मौत, लाइफ और डेथ, लाइफ और डेथ होते रहती है, हम देखते रहते हैं इस चीज़ को। तो जो रिचुअल्स है, रिचुअल्स का मतलब क्या होता है, जो हमारा ट्रेडिशन है, जो हमारी परंपराएं है, वो क्या हो रही है, आगे बढ़ते जा रही है, क्योंकि वही चीज़ें ऐसी है जो कि परमानेंट है। ये देखो बच्चों, इस तरीके से जो घाट के बीच में पानी बह रहा है इसको हम बोलते हैं गॉर्ज यानी कि valley. Now the next line say, next stanza of the poem says the river has a soul. जैसे मैंने आपको बोला, ये लोगों का मानना है क्या कि हर चीज़ के अंदर क्या होती है, आत्मा होती है, वो जिंदा होती है। तो यहाँ बोला जा रहा है कि रिवर हैज़ अ सोल। बच्चों याद रखना, ये हमारा फिगर ऑफ स्पीच पर्सोनिफिकेशन हो सकता है, क्योंकि रिवर जो है उसको क्या बोला गया है, इंसान की एक क्वालिटी बताई जा रही है कि उसको उसके पास क्या है, सोल है। In the summer it cuts through the land like a torrent of grief. Sometimes I think it holds its breath seeking a land of fish and stars. अब जैसे हमने देखा कि ये जो गॉर्ज के थ्रू ये जो हवाएं चल रही है उसकी वजह से डस्ट भी उसके साथ आ रहा है, तो रिवर को पल्यूट किया जा रहा है यहाँ पर। तो समर में जो होती है, in the summer it cuts through the land, यानी कि दो वो घाट के बीच में से क्या हो रही है, बहकर जो है वो नदी आ रही है। Like a torrent of grief, grief यानी कि यहाँ पर बात हो रही है दुख की, यानी कि बहुत ज़्यादा, जैसे बहुत ज़्यादा दुख होता है तो उसका यहाँ पर कंपैरिजन किया गया है। Sometimes I think it holds its breath seeking a land of fish and stars, यानी कि अब ये रिवर इतनी ज़्यादा पल्यूट हो गई है, अगर क्लीन रिवर रहता है बच्चों तो हम उसके अंदर कहीं ना कहीं क्या क्या देख सकते हैं, क्लियरली फिशेस देख सकते हैं, और उसी के साथ साथ जो रात को स्टार्स होते हैं वो भी जब चमकते हैं तो वो भी हमको उनका रिफ्लेक्शन जो है वो किसमें, पानी में दिखाई देता है। लेकिन ये रिवर जो है वो इतनी ज़्यादा डर्टी हो चुकी है, इतनी ज़्यादा पल्यूट हो चुकी है, जिसकी वजह से वो अब क्या सोच रही है, रिवर सोच रही है कि अपने ब्रेथ को उसने कंट्रोल करके रखा है, यानी अपनी सांसें रोक रखी है। क्यों? क्योंकि वो वो दिन देखना चाहती है जहाँ पर मेरे अंदर लोगों को क्लियरली लैंड ऑफ फिश, यानी कि फिश और स्टार्स जो है ये दोनों के दोनों क्या हो, दिखाई दे।
The river has a soul, it knows stretching past the town, from the first drop of rain to dry earth and mist on the mountain tops, the river knows the immortality of water. Immortality का मतलब है बच्चों जो चीज़ अमर रहती है वो। अब ये जो स्टैंजा है बच्चों, हमने स्कूल में पढ़ा था एक चीज़ के बारे में जिसको हम बोलते हैं वाटर साइकिल। यस, हमने पढ़ा था वाटर साइकिल क्या होता है। सन होगा यहाँ पर, फिर वो क्या होता है, यहाँ पर हमारे क्लाउड्स होते हैं। तो सन क्या करता है, वो जो समुद्र जो पानी होगा वहाँ से पानी का जो इवेपोरेशन प्रोसेस होता है, फिर ये क्लाउड से वापस से पानी जो है वो नीचे आता है। तो ये एक वाटर साइकिल है, एक इवेपोरेशन प्रोसेस के थ्रू ये चीज़ क्या होती है, कंटिन्यू होती है। यानी कि सूरज ने क्या किया, पानी को अपनी तरफ इवेपोरेशन करके लिया, फिर वहाँ से ये पानी जो है वो बादलों में जाते हैं। बादलों में जब पानी ज़्यादा जमा हो जाते हैं फिर क्या होता है, रेन्स होना शुरू हो जाता है। इसी तरीके से बोला जा रहा है, it knows stretching past the town from the first drop of rain to dry earth, यानी कि पानी फिर से नीचे आता है, फिर ये प्रोसेस जो है वो चलते रहता है। And mist on the mountain tops the river knows the immortality of water, यानी पानी एक ऐसी चीज़ है जो कि अमर है। तो वो जो है वो क्या हो रही है, कहीं भी ख़त्म नहीं हो रहा है, पानी जो है सूख नहीं रहा है, ख़त्म नहीं हो रहा है, वो फिर से एवेपोरेशन प्रोसेस के थ्रू वापस अर्थ पे आ जाता है। तो this is what the stanza means. A shrine of happy pictures marks the days of childhood. Small towns grow with anxiety for the future. So basically a shrine of happy pictures, shrine मतलब बच्चों ऐसी जगह होती है, एक बहुत ही होली प्लेस होती है जो हम कोई सेक्रेड पर्सन यानी कि कोई बहुत ही ज़्यादा ऐसा ऊपर वाले को मानने वाला इंसान होता है, जब हम उसकी याद में उस जगह पर उसकी समाधि बना दे तो ये एक श्राइन, एक हैप्पी प्लेस इसको बोला जाता है, एक होली प्लेस बोला जाता है बेसिकली। तो a shrine of happy pictures marks the day of childhood, यानी ये अपने चाइल्डहुड को याद करते हुए सोच रहे हैं। Small towns grow with anxiety for the future. Small town जो है वो क्या क्रिएट करती है हमारे अंदर, एंग्जाइटी क्रिएट करती है, क्योंकि ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं डेवलपमेंट की वजह से मदर नेचर को अफेक्ट कर रही है। The dead and placed pointing west, when the soul rises it will walk into the golden east, into the house of the sun. अब यहाँ पर बच्चों फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर हमारा ईस्ट है, ओके, यहाँ पर हमारा वेस्ट है, यहाँ हमारा नॉर्थ है, यहाँ हमारा साउथ है। तो यहाँ पर क्या बोला जा रहा है, the dead are placed pointing west, यानी कि जो डेड बॉडी रखते हैं हम, जब किसी की डेथ हो गई तो उसकी डेड बॉडी जो है पॉइंटिंग वेस्ट, यानी कि यहाँ पर उनका सर होगा और यहाँ पर इस तरीके से जो है वो डेड बॉडी को रखा जाता है। When the soul rises it will walk into the golden east. तो जब ये इनकी, जब मरने के बाद जैसे हम बोलते हैं शरीर से आत्मा निकल कर जा रही है, तो इनकी जो सोल निकल के जाती है वो ईस्ट की तरफ जाती है, जिसके through it will walk into the golden east into the house of the sun. Sun को बेसिकली यहाँ पर इनका बोलने का मतलब है कि यहाँ से जो है वो इनकी आत्मा जो जा रही है ईस्ट की तरफ, सन की तरफ, वो जा रही है हेवन में। कहाँ जा रही है बच्चों? जा रही है हेवन में। In the cool bamboo restored in sunlight, life matters like this. बच्चों यहाँ जो इनके घर होते हैं वो किसके बने होते हैं? बैम्बू के बने होते हैं, जिसके अंदर आसानी से सनलाइट जो है वो आती है। अगर आप देखोगे हमारे जो घर होते हैं जो सीमेंट के बने होते हैं, ईंट के बने होते हैं, तो कहीं ना कहीं जब तक विंडो या फिर डोर ना हो सनलाइट एंटर नहीं करेगी, राइट। लेकिन जो ये बाम्बू के घर बने होते हैं तो कहीं ना कहीं सनलाइट आती है, एक घर में उजाला आता है। तो इनका मानना है कि ये बहुत ही अच्छी चीज़ है क्योंकि सनलाइट ज़रूरी है हमारे लिए, राइट, क्योंकि उससे भी हमको विटामिन डी मिलता है और वो हमारे लिए बहुत ही अच्छा सोर्स ऑफ एनर्जी है। तो कहीं ना कहीं क्या चाहिए हमको, सनलाइट का आना बहुत अच्छा है, रोशनी भी मिलती है और एक बहुत ही पॉजिटिविटी मिलती है जब सनलाइट आती है हमारे घर के अंदर। तो लेकिन ये जो सीमेंट और इसके घर बने हुए हैं, तुम्हारे सीमेंट के घर है या ब्रिक्स के घर है, वहाँ पर आपको ये चीज़ देखने नहीं मिलती है। तो यहाँ पर ऐसे घरों में लाइफ जो है वो क्या करती है, मैटर करती है। लाइफ जो है वो इस तरीके से होनी भी चाहिए। In small towns by the river we all want to walk with the gods. यानी कि इनका बोलना है पोएट का, जो हमारी ममंग दाई है, उनका बोलना है कि ये जो Small Towns है जहाँ पर हमारे जो घर है रिवर के पास होते हैं, हम चाहते हैं क्या कि ज़िंदगी भर यही इसी तरीके से हम जिए, यानी कि इनको किसी तरीके का डेवलपमेंट मदर नेचर को अफेक्ट करके नहीं चाहिए। ये सिर्फ और सिर्फ यही चाहते हैं, क्या चाहते हैं कि हमको क्या चाहिए, we all want to walk with the gods. हमको मदर नेचर के साथ में ही रहना है क्योंकि इसी में हमारे जो रिलेटिव्स हैं उनके सोल्स बसते हैं और उसी के साथ साथ हमारे जो है वो भगवान बसते हैं हमारे मदर नेचर में। तो हमको भी चाहिए कि हम क्या रहे, हम इसी तरीके से मदर नेचर के साथ रहे, जिसकी थ्रू हम किसके साथ रह रहे हैं, ऊपर वाले के साथ, गॉड के साथ हम रह रहे हैं। इसी के साथ बच्चों हमारी जो आज की पोयम है वो होती है ख़त्म। नेक्स्ट लेक्चर में डेफिनेटली हम इसका आइस ब्रेकर और Brainstorming सेशन कंप्लीट कर लेंगे। Till then stay tuned to our lectures and do like, share and comment. Thank you very much.